हेलो फ्रेंड्स, आज हम चटपटे समोसे बनाएंगे जिसके इंग्रेडिएंट इस तरह से हैं। लाल मिर्च पाउडर, सफ़ेद नमक, चाट मसाला, गरम मसाला, हल्दी, भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच काला नमक, ब्लैक सॉल्ट। ये साबुत धनिया है जिसको मैंने मानदस्ते में आधे आधे कर लिए हैं। 1 कप मटर लिया है मैंने। ये 3 हरी मिर्च है, धनिया पत्ता, ये 5 लहसुन की कलियां हैं जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है, और ये 2 इंच अदरक है जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। घी है ये डो बनाने के लिए, अजवाइन और ऑल पर्पस फ्लावर, और उबले हुए 3 आलू लिए हैं मैंने। मेरे आलू बड़े बड़े हैं, अगर आपके आलू छोटे हो या मीडियम हो तो आप इससे डबल लें। इसमें मुझे 10 समोसे बनाने हैं। सबसे पहले हम समोसे की फिलिंग तैयार करेंगे, जिसके लिए हमें ये सारे जो मैंने बताए हैं आपको इंग्रेडिएंट्स, ये सब यूज़ होगा। फर्स्ट ये इसलिए बनाएंगे तो ये ठंडा बनने के बाद इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे, तब हम डो तैयार करेंगे। इतनी देर में हमारी दोनों चीज़ बन जाएगी। चलिए हम इसका फिलिंग तैयार करते हैं। मेरा तेल गरम हो चुका है। ये 1 चम्मच धनिया है जो मैं डाल रही हूँ। फ्लेम मीडियम कर लेंगे। उसके बाद हम ये जिंजर डालेंगे, गार्लिक डालेंगे, हरी मिर्च, अदरक लहसुन को पिंक होने तक भुनेंगे। तब उसमें हम मटर ऐड करेंगे। मटर को पहले हम थोड़ा सा भून लेंगे और मसाले ऐड करेंगे, फिर आलू ऐड करेंगे। इस तरह से हमारा ये स्टफ तैयार होगा। मैं आपको धीरे धीरे ये सारा प्रोसेस बता रही हूँ। मेरा ये पिंक हो चुका है, मैं मटर ऐड कर रही हूँ। 2 मिनट तक इसको ऐसे ही भुनेंगे, थोड़ा ये सॉफ्ट हो जाए। अब मैं मसाले ऐड करूँगी धीरे धीरे। ये भुना हुआ जीरा, आधा आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी। मिर्च मैंने ग्रीन चिली ऐड की है तो मिर्च, लाल मिर्च मैं कम डालूंगी, 1 चम्मच। चाट मसाला ये 1 चम्मच है जो मैं सारा ऐड कर रही हूँ। काला नमक, ब्लैक सॉल्ट और 1 चम्मच सफ़ेद नमक मैं ऐड कर रही हूँ। और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। 2 मिनट तक ऐसी भुनेंगे और भुनने के बाद इसमें धनिया ऐड करेंगे और हमारा मसाला बनके रेडी हो जाएगा। मेरी फीलिंग जो है बनके तैयार है। अब मैंने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया है। अब मैं डो बनाऊंगी, जिसके लिए मैंने अजवाइन ले लिया है और उसको ऐसे हथेलियों पर पहले मल लेंगे। इससे टेस्ट अच्छा आता है और इसके जो रेसिस वो होते हैं निकल जाते हैं। मैं 1 चम्मच नमक ऐड करूंगी। ये 2 कप ऑल पर्पस फ्लावर है। और घी इसमें ऐड करूंगी। घी से समोसा जो है खस्ता बनेगा और इसका डो होगा थोड़ा टाइटली डो बनाएंगे इसका हम। 2 चम्मच से ज़्यादा मैंने घी लिया है इसमें और इसको हम ऐसे हाथों से मलेंगे जब तक ये हाथों में लड्डू टाइप में बनने न लग जाए, तब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के डो बनाएंगे, टाइट डो बनाएंगे, जिससे हमारा समोसा खस्ता बनेगा और इसको डीप फ्राई करेंगे। ये देखिए, मैंने डो बना के 10 मिनट रेस्ट करने के लिए रख दिया था। चलिए अब हम इसकी पूड़ियाँ बेल के समोसे बनाते हैं। मैंने एक पूड़ी पहले से ही बना रखी है। ज़्यादा पतला नहीं बनाएंगे, इसे बीच में से कट करके जहाँ से कट किया है वहीं पे पानी लगाएंगे और एक कोने को नीचे और दूसरे को उसके ऊपर फिंगर से पुश करते हुए जाएंगे। ये देखिए, और ऐसे होल्ड करके ये ठीक से दबा लें तो ये खुले ना, फ्राई करते वक्त खुले ना, ये मुंह छोड़े ना। अब इसमें हम स्टफ तैयार करेंगे। स्टफ भरेंगे, पहले थोड़ा सा डालेंगे, पॉइंट तक पहुंच जाए, फिर उसके बाद फिंगर से पुश करते हुए और इस साइड से अब इसके सराउंडिंग में पानी लगाएंगे हल्का सा और इसको ऐसे मोड़कर ऐसे दबा देंगे। आलू को पुश करते हुए इसको दोनों को ऐसे हम मिला देंगे। ये देखिए समोसा बनके रेडी है। मैंने पहले तेल गरम करने के लिए चढ़ा दिया था, रख दिया था गैस पर हाई फ्लेम पर। अब मैंने मीडियम कर दिया है। समोसे मीडियम फ्लेम में फ्राई होंगे, जो मैं फ्राई कर रही हूँ। इन्हें ब्राउन होने तक मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे, हाई फ्लेम नहीं करेंगे, तभी ये खस्ता बनेंगे। ये देखिए मेरा समोसा बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इसको इस तेल से निकाल लूँगी। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। ये देखिए मेरा समोसा बनके तैयार है। इसको मैंने ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है। मैंने ग्रीन चटनी, धनिया, गार्लिक और हरी मिर्च के को ग्राइंड करके सॉल्ट मिला के और आधा लेमन मिलाया है, जो ये तैयार हो गई है। बहुत इजी है इसकी रेसिपी और समोसे को इसके साथ खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। देखिए मेरा समोसा कितना खस्ता और टेस्टी बना है, जो देख के ही मुंह में पानी आ रहा है।